नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारा YouTube चैनल दीपक लेक्चरर में। तो आज की इस वीडियो में Class 12 English का चैप्टर नंबर 2 जो आपका है Bharat is my Home, जिसके लेखक हैं Dr. Zakir Hussain, का OBJECTIVE QUESTION देखने वाले हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन घंटी को दबा लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और इसके पहले हम लोग Bharat is my Home का समरी देख चुके हैं और इससे इंपॉर्टेंट जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट था सभी को डिस्कस कर चुके हैं। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, तभी आपको OBJECTIVE समझने में और OBJECTIVE याद करने में किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। तो आप लोग उस वीडियो को अवश्य देख लीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर अवश्य करिए। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, Dr. Zakir Hussain took the oath as the dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain किस चीज़ का शपथ लेते हैं? तो Dr. Zakir Hussain राष्ट्रपति का शपथ लेते हैं। क्या चीज़ का शपथ लेते हैं? प्रेसिडेंट का शपथ लेते हैं, क्योंकि Dr. Zakir Hussain का प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति बनना था, यानी राष्ट्रपति के पद पर उनको क्या करना था, बनना था, इसलिए वह राष्ट्रपति का शपथ लेते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, आप सभी लोग जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका सेकंड। यहाँ पे आपका सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, Dr. Zakir Hussain delivers his speech in in dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain थे वह इस स्पीच को, इस भाषण को कब दिए थे? तो Dr. Zakir Hussain इस भाषण को 1967 में दिए थे, जब Dr. Zakir Hussain ओथ ले रहे थे यानी शपथ ले रहे थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपका थ्री क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। थ्री कह रहा है Dr. Zakir Hussain was born in dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain का जन्म कब हुआ? तो Dr. Zakir Hussain का जन्म 1897 यानी अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हैदराबाद में हुआ था। और Dr. Zakir Hussain की मृत्यु दिल्ली में हुई थी। तो आप लोगों को याद रखना है दोनों को कि Dr. Zakir Hussain का जन्म हैदराबाद और इनका मृत्यु दिल्ली यानी दिल्ली में हुआ था। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर डी हो जाएगा। Dr. Zakir Hussain का जन्म 1897 यानी अठारह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। तो आप लोग याद कर लीजिए। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फोर नंबर क्वेश्चन का आ रहा है, Dr. Zakir Hussain become the president of India in dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain इंडिया का प्रेसिडेंट यानी इंडिया का राष्ट्रपति कब बने थे? तो नाइनटी यानी 1967 यानी उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में बने थे, जब वह राष्ट्रपति का शपथ ले रहे थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, तो आप लोग याद रखिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर। फाइव का आ रहा है dash dash was the role models of Dr. Zakir Hussain, यानी Dr. Zakir Hussain के रोल मॉडल कौन थे? तो Dr. Zakir Hussain के रोल मॉडल कौन थे दोस्तों? डॉक्टर राधा कृष्णा, क्योंकि डॉक्टर राधा कृष्णा Dr. Zakir Hussain के पहले वही डॉक्टर राधा कृष्णा ही क्या थे, प्रेसिडेंट थे। इसलिए Dr. Zakir Hussain कहते हैं कि जो डॉक्टर राधा कृष्णा थे वह क्या थे, मेरे रोल मॉडल थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर फाइव का ए हो जाएगा, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आ रहा है सिक्स, सिक्स नंबर क्वेश्चन है Bharat is my home is written by. तो Bharat is my home किसने लिखे हैं? तो Dr. Zakir Hussain है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। मैं इस क्वेश्चन को आपको ट्रिक से याद करवाता हूँ कि Bharat is my Home का राइटर कौन है, तो Dr. Zakir Hussain. इसको कैसे याद रखना है तो आप लोग समझिए। तो यहाँ पे देखिए हुसैन, हुसैन का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ में घुस जाना। और हम लोग किसी चीज़ में घुसते हैं यानी किसी में घुसते हैं, कहाँ घुसते हैं? तो अपने घर में घुसते हैं। तो यहाँ पे देखिए Bharat is my Home, यहाँ Bharat is my Home का लास्ट में क्या आ रहा है? होम, यानी हम लोग अपने घर में घुसते हैं, यानी हम लोग अपने घर में अंदर घुसते हैं। तो Dr. Zakir Hussain यानी हुसैन का मतलब क्या है? घर में घुसना। तो आप लोगों को दोनों को रिलेट करके आप इसको याद कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा ट्रिक है, आप लोग कभी नहीं इसको भुलाइएगा। तो आप लोग याद कर लीजिए। हम लोग क्या चीज़ में हुसैन करते हैं, क्या चीज़ में घुसते हैं, तो अपने घर में घुसते हैं, अपने होम में घुसते हैं। तो आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो यहाँ पे आपका सेवन नंबर देखिए, सेवन नंबर का आ रहा है dash dash is the prime instrument of nation building, यानी जो Bharat देश है, जो हमारा देश है इंडिया, उसको आगे बढ़ाने के लिए, उसके विकास के लिए, उसके निर्माण के लिए सबसे मुख्य औजार यानी सबसे प्राइम इंस्ट्रूमेंट क्या है, तो वह क्या है? एजुकेशन। यानी हमारे देश को शिक्षा बहुत ज़रूरी है। हमारे देश में जब तक सभी लोग शिक्षित नहीं होंगे तब तक जो हमारा नेशन है, हमारा जो राष्ट्र है, वह आगे की ओर नहीं बढ़ पाएगा, हमारा राष्ट्र का निर्माण नहीं हो पाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि Dr. Zakir Hussain एजुकेशन पर काफ़ी महत्व देते थे, यानी एजुकेशन को वह काफ़ी महत्वपूर्ण मानते थे और इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिए थे, क्योंकि जिस समय Dr. Zakir Hussain हमारे देश के प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति बने थे, उस समय हमारे देश में बहुत कम लोग पढ़े लिखे थे। इसलिए Dr. Zakir Hussain कह रहे हैं कि अगर हमें अपने देश को आगे की ओर बढ़ाना है, अपने देश को निर्माण करना है, तो यहाँ के लोगों को क्या होगा, शिक्षा देना आवश्यक है, यानी एजुकेशन देना आवश्यक है। इसलिए Dr. Zakir Hussain एजुकेशन पर इतना फोकस कर रहे थे। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एट नंबर का आ रहा है Dr. Zakir Hussain feels greatly oblige to the people of, यानी कहाँ के लोगों को Dr. Zakir Hussain आभारी हैं, तो वह इंडिया के लोगों के आभारी है, क्योंकि इंडिया के लोगों ने ही उन्हें प्रेसिडेंट के लिए चुना था। इसलिए Dr. Zakir Hussain कहते हैं कि मैं इंडिया के लोगों को आभारी हूँ जिसने मुझे प्रेसिडेंट के पद पर यानी राष्ट्रपति के पद पर चुना है। इसलिए Dr. Zakir Hussain इंडिया के लोगों को क्या है, ओब्लाइज्ड है, यानी आभारी है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका नाइन नंबर, नाइन नंबर का आ रहा है Dr. Zakir Hussain delivered his speech in 1967 after taking the oath as the, यानी Dr. Zakir Hussain जो थे वह क्या थे दोस्तों, यहाँ पे Dr. Zakir Hussain 1967 में जब ओथ ले रहे थे तो उसके पहले यानी उसके बाद वह किस चीज़ का बनने के लिए ओथ ले रहे थे, यानी किस चीज़ का बनने के लिए वह शपथ ले रहे थे? तो वह प्रेसिडेंट बनने के लिए शपथ रहे थे, क्योंकि उसको प्रेसिडेंट बनना था, इसलिए वह 1967 में पार्लियामेंट यानी दिल्ली में शपथ ले रहे थे। तो आप लोगों को याद रखना है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है टेंथ नंबर। टेंथ नंबर कह रहा है dash dash said that Bharat is my home and its people are my family. कौन कहते हैं कि जो मेरा Bharat है मेरा घर है और यहाँ के जितने भी लोग हैं मेरा क्या है, फैमिली है। तो यह कथन Dr. Zakir Hussain कहते हैं जब वह प्रेसिडेंट बन रहे थे, यानी भाषण दे रहे थे, यानी स्पीच दे रहे थे, तब कहते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इलेवेंथ डैश डैश सैड। यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको रिपीट हो गया है, टेंथ और इलेवेंथ एक ही क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिए। हम लोग देख लेते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन। यहाँ पे आपका ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है Dr. Zakir Hussain was a great dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain क्या थे? तो Dr. Zakir Hussain महान राजनीतिक थे, महान नेता थे, महान देशभक्त थे यानी नेशनलिज्म थे, या महान विचारक थे। तो आप सभी लोग जानते हैं कि Dr. Zakir Hussain महान क्या थे, नेशनलिज्म थे यानी महान देशभक्त थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का, तो आप लोग याद रखिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। थर्टीन क्वेश्चन का आ रहा है Dr. Zakir Hussain took the oath of loyalty to the dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain किसकी रक्षा के लिए, किसकी वफादारी के लिए शपथ ले रहे हैं? तो वह कॉन्स्टिट्यूशन यानी हमारे संविधान जो है उसको वफादारी के लिए, उसके रक्षा के लिए क्या कर रहे हैं, शपथ ले रहे हैं। ऐसा तो नहीं है कि कोई भी राष्ट्रपति बन जाएगा वह संविधान में कुछ लिखा है करेंगे कुछ, कोई प्रधानमंत्री हमारे देश का बन जाएगा, संविधान में लिखा है कि सभी बच्चों को पढ़ाना है, प्रधानमंत्री कहेगा कि नहीं हम नहीं पढ़ाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। इसलिए शपथ लिवाया जाता है, यानी प्रेसिडेंट बनने के पहले, प्रधानमंत्री बनने के पहले शपथ लिया जाता है कि तुम संविधान को रक्षा करेगा और संविधान में जो लिखा है उसी के हिसाब से तुम चलोगे। तो वही कह रहे हैं Dr. Zakir Hussain संविधान के प्रति क्या कर रहे हैं, ओथ ले रहे हैं यानी शपथ ले रहे हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ये हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका थर्टी नंबर, तो आप लोग याद कर लीजिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट का रहा है फोर्टीन, द पास्ट इज, यानी जो हमारा बीता हुआ जो कल था, बीता हुआ जो समय है वह कैसा था। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जो हमारा बीता हुआ समय है क्या है, ए लाइफ एंड डायनेमिक है, यानी जीवित है और गतिशील है। तो आप लोग याद रखिएगा क्या है दोस्तों, जीवित और गतिशील है। आप लोग सोच कर देखिए, जब हमारा देश आज़ाद नहीं था तो उस समय हमारे देश में महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस संघर्ष किए थे, उसको हम लोग भुला नहीं पाए हैं, यानी उस समय का जो समय था उसको हम लोग आज जीवित रखे हुए हैं। और वह जो समय है, उस समय जो बीता हुआ कल था, यानी जो बीत गया है वह क्या है, आज भी गतिशील है, आज भी जीवित है। तो आप लोगों को एलाइव एंड डायनेमिक है, जो हमारा पास्ट था क्या है, आज भी जीवित है और गतिशील है। तो यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आ रहा है sixty number, The Indian culture is the best example of, यानी जो इंडियन कल्चर है वह किसका एग्जाम्पल है? तो इंडियन जो कल्चर है वह यूनिटी एंड डाइवर्सिटी यानी अनेकता में एकता का उदाहरण है, यानी एग्जाम्पल है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। तो आप लोगों को इसको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन का आ रहा है द वर्ड इरुडेशन, यानी आपको इरुडेशन का सिनोनियम बताना है, इसका समानार्थी शब्द बताना है। आप लोग इरुडेशन से क्या समझते हैं? तो इरुडेशन का मतलब होता है दोस्तों ग्रेट नॉलेज। क्या होता है? ग्रेट नॉलेज। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आप लोग याद रखिएगा इरुडेशन का मतलब क्या होता है? ग्रेट नॉलेज। तो आप लोग याद रखिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपका एट्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, When did Hussain deliver his speech, यानी Dr. Zakir Hussain स्पीच कब दिए थे? तो Dr. Zakir Hussain स्पीच जब राष्ट्रपति बनने के लिए शपथ लिए थे तब दे रहे थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, When he took oath as the president, यानी Dr. Zakir Hussain प्रेसिडेंट बनने के लिए शपथ ले रहे थे तभी भाषण को, स्पीच को डिलीवर किए थे, दिए थे। तो राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। तो आप लोग समझ गए होंगे। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 19 नंबर क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Earlier he had served head, यानी Dr. Zakir Hussain राष्ट्रपति बनने के पहले क्या थे? तो Dr. Zakir Hussain क्या थे यहाँ पे दिया गया है, the governor of Bihar, the chief minister of Punjab, the governor of West Bengal, the governor of Assam. तो आप सभी लोग जानते हैं कि Dr. Zakir Hussain राष्ट्रपति बनने के पहले बिहार के गवर्नर थे। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन का आ रहा है ट्वेंटी, ट्वेंटी नंबर है Dr. Zakir Hussain enter the office with dash dash, यानी Dr. Zakir Hussain अपने ऑफिस में क्या चीज़ सोचकर, क्या चीज़ सोचते हुए प्रवेश करते थे, अंदर जाते थे। तो टोटल डेडिकेशन कि देश को कैसे बढ़ाना है, देश को कैसे विकास पर लाना है, यानी टोटल डेडिकेशन यानी पूर्ण रूप से अपने देश के विकास के प्रति सोचते हुए ऑफिस में प्रवेश करते थे, अंदर जाते थे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, टोटल डेडिकेशन के साथ अंदर प्रवेश करते थे, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट का रहा है 21, Dr. Zakir Hussain was long associated with, यानी Dr. Zakir Hussain लंबे समय किस चीज़ से जुड़े रहे? तो Dr. Zakir Hussain लंबे समय तक एजुकेशन से जुड़े रहे, यानी शिक्षा से जुड़े रहे थे, यानी शिक्षा से वह बहुत प्यार करते थे, शिक्षा को आगे की ओर बढ़ाना चाहते थे। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, एजुकेशन से जुड़े रहे थे लंबे समय तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, as the president Dr. Zakir Hussain advocate for the growth of, यानी प्रेसिडेंट बनने के बाद Dr. Zakir Hussain किस चीज़ के लिए वकालत किए? तो Dr. Zakir Hussain जो प्रेसिडेंट बनने के बाद द होल ऑफ नेशन यानी पूरे राष्ट्र के विकास के लिए वकालत किए, पूरे हमारा जो देश है इंडिया उसको आगे के बढ़ाने के लिए वकालत किए यानी एडवोकेट किए। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24, power should be used only for dash dash, यानी हम लोगों के पास जो शक्ति है, यानी जो प्रेसिडेंट जो राष्ट्रपति है और जो प्रधानमंत्री है उसके पास जो शक्ति है उसका यूज किसके लिए करना चाहिए, तो इसका यूज केवल और केवल मोरल पर्पज यानी लोगों के भलाई के लिए करना चाहिए, नैतिक मूल्यों को आगे की ओर बढ़ाने के लिए करना चाहिए। या ऐसा नहीं कि खुद को मनी यानी खुद मनी बनाने के लिए, यानी पैसा बनाने के लिए नहीं करना चाहिए, अपने आप के लिए नहीं करना चाहिए और भौतिकवाद के लिए, जातिपात के लिए नहीं करना चाहिए, बल्कि पूरे देश का विकास हो इसके लिए अपने शक्ति के यूज करना चाहिए, यानी मोरल पर्पज के लिए यूज करना चाहिए, यानी ओनली फॉर पावर, यानी शक्ति को प्रेसिडेंट को यूज करना चाहिए। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। और देख लेते हैं इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप लोग समझिएगा। यहाँ पे कह रहा है education is the prime instrument is dash statement taken from, यानी एजुकेशन क्या है, एक क्या है, मुख्य औजार है। एजुकेशन क्या है दोस्तों, मुख्य औजार है हमारे देश को बढ़ाने के लिए। यह कथन, यह स्टेटमेंट कहाँ से लिया गया है, तो यह statement Bharat is my home से लिया गया है। इसके लेखक कौन है, Dr. Zakir Hussain. तो आपको समझ में आ गया होगा, सभी important question right answer 25 का ए हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे। अगर कोई डाउट होता है तो कमेंट करके बता सकते हैं। और मैं बहुत ही जल्द आप लोगों के लिए आपका इंग्लिश ग्रामर शुरू करने वाला हूं, क्योंकि इंग्लिश ग्रामर आपको कोई अच्छी तरह से नहीं पढ़ाता है, केवल आपको बुक पढ़ाता है सभी लोग। तो मैं आपको ग्रामर पढ़ाऊंगा और काफ़ी अच्छे तरह से पढ़ाऊंगा, आपको सभी चैप्टर कराया जाएगा। मैं पहले आपको ग्रामर का सिलेबस बता दूंगा कि आपको ग्रामर में कितना पढ़ना है और कितना नंबर का ग्रामर आता है, क्योंकि देखिए दोस्तों, बुक आपके पास केवल ट्वेल्थ तक ही काम देगा। जो आप लोग इतना कहानी पढ़ रहे हैं, इतना भाषण पढ़ रहे हैं, इतना निबंध पढ़ रहे हैं, वह केवल आपको ट्वेल्थ तक ही काम देगा। ट्वेल्थ के बाद इसका कोई यूज नहीं है। लेकिन मैं जो आपको ग्रामर पढ़ाऊँगा वह आपके लिए, आपको जब तक आपके पास ज़िंदगी रहेगा तब तक आपको यूज रहेगा, क्योंकि जब आप लोग कंपटीशन एग्जाम दीजिएगा तो आपको यहाँ बुक से नहीं पूछेगा कि Dr. Zakir Hussain किसके लेखक थे, यानी डॉ-, Bharat is my Home कौन लिखे हैं, Dr. Zakir Hussain, यहाँ नहीं पूछेगा, वहाँ ग्रामर ही पूछेगा। इसलिए मैं आपको ग्रामर बहुत ही जल्द शुरू करने वाले हैं, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग ग्रामर पढ़ना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं। और मैं एक और पूछ ले रहा हूँ बात, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को सबसे पहले टेंस आता है कि नहीं आता है, क्योंकि अगर आप लोगों को टेंस नहीं आता है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैं अगर वॉइस चालू करूंगा तो आपको टेंस नहीं आता है तो आपको समझने में दिक्कत होगा, आपको समझ में नहीं आएगा, आपको पढ़ने में मन नहीं लगेगा। इसलिए आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि सर पहले टेंस पढ़ाया जाए या नहीं पढ़ाया जाए। मैं आपको telegram पर एक पोल भेज दूंगा, आप लोग उस पर रिप्लाई कर दीजिएगा, आप लोग उस पर वोटिंग कर दीजिएगा कि मेरे को टेंस आता है या नहीं आता है। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। अगर कोई।